परिंदों को मंजिल मिलेगी यकी उनके पर बोलते हैं, अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं जिंदगी में जिनके हुनर बोलते हैं। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों क्लास ट्वेल्व के आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों स्ट्रीम के स्टूडेंट्स के डिमांड पर जो है आप सभी के लिए Note Making और समरी राइटिंग का वीडियो लेकर आया हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। दोस्तों मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि MCQ का टोटल जो है चैप्टर वाइज और 300, ठीक है, MCQ top most all in one वाला जो है आप लोग का सीरीज अपलोड कर दिया गया है और साथ ही चैप्टर वाइज भी MCQ प्रोवाइड किया गया है। इतना तो मैं कॉन्फिडेंट हूं कि आपका MCQ जो है एग्जाम में एक भी गलत नहीं होने वाला है, यानी आप लोग जो है MCQ में 30 पे 30 मार्क्स लाने वाले हैं। इसके साथ ही जो है आप लोगों का अगर बात करें कि जितना भी आप लोग का 5 मार्क्स वाला क्वेश्चंस था चैप्टर वाइज उसको भी अच्छे तरह से प्रोवाइड कर दिया गया। यानी अगर बात करें तो इधर हो गया आपका 30 और इधर से हो गया चैप्टर वाइज जो है क्वेश्चंस प्रोवाइड किया गया, तो इधर हो गया 20, टोटल मिला दे तो 50 मार्क्स हो जा रहा है। अब बच गया आपका राइटिंग सेक्शन। तो राइटिंग सेक्शन में अगर बात करें यहाँ पे इस सेक्शन में देख सकते हैं, तो इस सेक्शन में जो है दोस्तों आप लोगों का यहाँ पे नोटिस राइटिंग आप लोगों को करा दिया गया। यहाँ पे देख सकते हैं दो दो नोटिस राइटिंग था जिसको मैंने काफी अच्छे से डिटेल के साथ आप लोगों को बताया था। तो यहाँ तीन तीन कितना मार्क्स हो गया आपका, छह मार्क्स हो गया। फिर इसके बाद आप लोगों को मैंने करा दिया था लेटर टू द एडिटर वाला जो है क्वेश्चन, उसको भी करा दिया था, तो यहाँ पे भी आपका मार्क्स कंफर्म हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हो जाता है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स का डिमांड था कि सर आप जो है यहाँ पे आपने नहीं बताया था क्या Note Making और समरी राइटिंग, तो यहाँ पे दो क्वेश्चन आप लोग का Note Making और समरी राइटिंग से भी दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं ना। तो ये जो है आप लोगों का इतना डिटेल से मैं आप लोगों को बता दूंगा कि एकदम आपको चाहे ग्रामर आता हो, इंग्लिश बहुत अच्छे से आता हो, नहीं आता हो, एकदम आसान भाषा से मैं बताऊंगा तो आपका यहाँ तीन और तीन छह मार्क्स और कंफर्म हो जाएगा। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, एकदम आसान शब्दों में आप लोगों को एक एक चीज के साथ मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले याद रखिएगा Note Making और समरी राइटिंग के लिए आपको इस तरह से एक पैसेज दिया जाएगा, ठीक है, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं एक इस तरह से आप लोगों को क्या दिया जाएगा एग्जाम में, एक इस तरह से पैसेज दिया जाएगा और इस पैसेज को रीड करके आपको नोट्स भी बनाना है और समरी राइटिंग भी बनाना है। कैसे बनाना है मैं डिटेल के साथ बता रहा हूं। प्लीज इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि English Core का आप लोगों को जो है लगभग चार से पांच महीने में आप लोगों को इस चैनल के थ्रू से बहुत कंटेंट जो है वैल्यूएबल कंटेंट प्रोवाइड किया गया। जो बच्चे इस चैनल के साथ जुड़े हैं उनको मालूम है। तो आप लोग अगर चैनल को सपोर्ट करते हैं तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक एंड कमेंट कीजिए। तो चलिए एक एक चीज को समझाते हैं आप लोगों को। तो दोस्तों यहाँ पे Note Making और समरी राइटिंग को बनाने से पहले सबसे पहले आपको रूल्स मालूम होना चाहिए और ये रूल्स मालूम होगा तो रूल्स के अंतर्गत से ही आपका MCQ में भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसमें भी आपका कोई गलत नहीं होगा। तो चलिए एक एक चीज को समझते चलते हैं, आप लोग नोट करते चलिएगा। Note Making क्या है? Note making is a process in which most highlighted words of a passage are Set in order. याद रखिएगा Note Making क्या है, नोट बनाना जो होता है एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी अनुच्छेद के सबसे हाईलाइट किए गए, यानी जो वर्ड्स बार-बार आपको हाईलाइट होगा, हो रहा होगा, दिख रहा होगा, ठीक है, वैसे वर्ड्स का बात किया गया, वैसे शब्दों का बात किया गया, उसको क्या करना है, एक क्रम में सेट किया जाता है। एक क्या किया जाता है, एक क्रम में, एक ऑर्डर में उसको सेट किया जाता है, वही होता है आपका Note Making. इसकी कुछ विशेषताएं भी है, कैरेक्टरिस्टिक्स भी है, जिससे रिलेटेड आपका एग्जाम में MCQ सवाल पूछा जाता है, ठीक है। तो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है Note Making का, विशेषताएं क्या है, सबसे पहले याद रखिएगा नोट्स should be short, ठीक है, पूरा लंबा लंबा नहीं लिखना आपको, एकदम शॉर्ट में लिखना है। नोट्स कैसा होना चाहिए, should be short होना चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए, छोटे हो, छोटा होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट लिखा गया है आइडेंटिफाई the main points. आपको बार बार जो है देखना होगा कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है जिसको लेकर हम शॉर्ट में नोट्स बना सकते हैं। तीसरा पॉइंट याद रखिएगा, notes must be written in note form, ठीक है, आपको पूरा लेंदी में नहीं, नहीं लिखना है, आपको नोट जैसा आप बनाते हैं ना, जैसे बहुत बड़ा बड़ा लाइन लिखा रहता है, बहुत बड़ा चैप्टर रहता है, तो उसमें आप क्या करते हैं, उस चैप्टर को जो है आप छोटा करके इंपॉर्टेंट लाइंस को आप खाली शॉर्ट में लिख लेते हैं कि ये टॉपिक, ये टॉपिक, ठीक है, ऐसा ऐसा आप लिख लेते हैं पूरा, ठीक है। उसके बाद जब एग्जाम होता है तो उसके समय, एग्जाम के समय में तो आपके पास समय नहीं होता है ना कि आप पूरा बुक को ही पढ़े या पूरा चैप्टर को पढ़े, ठीक है, इसलिए लोग क्या बनाता है, शुरू से शॉर्ट नोट्स बनाता है, ठीक है। तो नोट फॉर्म में होना चाहिए, ना कि पूरा चैप्टर को ही या ना कि पूरा पैसेज को ही छाप दे, ठीक है। इसमें गलती से भी जो है अगर कोई टीचर आपको सलाह देता है कि आंसर नहीं आता तो पैसेज को छाप देना, तो भूल से भी ये गलती मत करना, ठीक है, इसमें मार्क्स कट जाएगा। इसमें हमेशा नोट को नोट की तरह ही लिखना होगा आपको, ठीक है, याद रखिएगा। चौथा पॉइंट याद रखिएगा, in note form we write only in phrases, ये आपका MCQ में भी पूछा जाता है। नोट राइटिंग को कैसे किया जाता है, फ्रेजेस में लिखा जाना चाहिए, ना कि सेंटेंस में आपको वाक्य में बना के नहीं लिखना है, फ्रेज बना के लिखना है। कैसे लिखना है, फ्रेज, और फ्रेज कैसे बनता है मैं आगे आप लोग को बताने वाला हूं। चलिए यहां तक क्लियर हो गया। अब चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं क्या क्या स्टेप है। सबसे पहला स्टेप क्या है कि आपको जो पैसेज पढ़िएगा उसमें जो वर्ड बार बार आपको दिख रहा होगा जिसके बारे में ये पैसेज बताने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, उसमें से आपको टाइटल खोज लेना है। क्या खोजना है, टाइटल खोजना है, ठीक है। जैसे आप लोग का जो पैसेज दिया गया है उस पैसेज को अगर पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में डिस्कस किया जा रहा है ना, तो उससे रिलेटेड ही आपको क्या करना है, टाइटल बनाना है। और टाइटल कैसे लिखना है, क्या आप बड़ा हाथ और छोटा हाथ मिला के लिखेंगे? नहीं, ठीक है, हम स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर मिला के नहीं, बल्कि आपको कैपिटल में ही लिखना है। जैसे अगर हम एप्पल लिखना चाहते हैं तो A double P L E पूरा लिखना है, ठीक है, मतलब पूरा ही जो है आपको बड़ा हाथ में ही लिखना है, किसको, टाइटल को, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब टाइटल हो गया। अब टाइटल के बाद आपको कुछ पॉइंट्स खोजना है। आपको देखिएगा पैसेज जो है होगा ना, वो पैसेज आपका क्या होगा, अनुच्छेद में बांटा हुआ है, आपको वहां पे कैटेगरी वाइज मिलेगा और हर जो है अनुच्छेद से आपको कुछ ना कुछ हाईलाइटेड पॉइंट्स निकाल लेना है और उसको अंडरलाइन करके रख लेना है ताकि आप जब पैसेज बनाइएगा तो आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो पैसेज बनाने के समय कोई दिक्कत ना हो इसलिए आप लोग हाईलाइट करते चलिएगा, वहां पे अंडरलाइन करते चलिएगा जो क्वेश्चन रहेगा। अब उसके बाद हो सकता है कि जो आप पॉइंट्स बनाए हैं उसके अंदर का भी कुछ पॉइंट्स मिल जाए तो उसको भी आप जो हल्के डबल लाइन या सिंगल लाइन से भी आप उसको क्या कर सकते हैं, सब पॉइंट्स के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। एक एक चीज को मैं एग्जाम्पल के साथ अभी बना के दिखाऊंगा, टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, आप लोग वीडियो पर बने रहें। आप देखिए आगे क्या लिखा गया है यहाँ पे, पॉइंट्स एंड सब पॉइंट्स जो होना चाहिए आप लीजिएगा, उठाइएगा पॉइंट्स और सब पॉइंट्स को, वो किससे मिलता जुलता होना चाहिए, जिससे आप टाइटल बना रहे हैं, जो वर्ड को लेके आप टाइटल बना रहे हैं वही से मिलता जुलता होना चाहिए पॉइंट्स भी आपका और सब पॉइंट्स भी आपका। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। यहां पे सबसे पहले क्लियर हो गया कैसे बनाना है। अब दूसरा पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, दूसरा पॉइंट याद रखिएगा, information logically divided and sub divided by use of figures और लेटर्स। क्या यूज करना हमको, फिगर्स और लेटर्स का यूज करना है, ना कि सेंटेंसेस का यूज करना है। हमको वाक्य नहीं बनाना, फिगर्स और लेटर्स का यूज करना है। चलिए आगे देख लेते हैं क्या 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 करने वाले हम लोग। ठीक है, generally three main divisions are made like this. सामान्य तौर पर जब हम Note Making करते हैं तो हम लोग जो है इसी तरह से करते हैं। पहला देख सकते हैं क्या लिखा गया है, मैन सेक्शन। मैन सेक्शन जो होगा, जो आप पॉइंट छाटे हैं ना, उसको point number one, point number two, point number three, point number four. हम लोग जो है, जो आपका तीन मार्क्स के लिए दिया गया तो हम लोग ज्यादा से ज्यादा कितना, तीन से चार पॉइंट्स ही हम लोग निकालेंगे। कोशिश कीजिएगा आप लोग छह पॉइंट्स तो मैक्सिमम मिनिमम रहता है, अगर पांच मार्क्स वाला रहता है तो पांच मार्क्स का क्वेश्चन में हम लोग छह मिनिमम करते थे और दस मैक्सिमम पॉइंट्स निकालते थे, लेकिन तीन मार्क्स में दिया गया तो आप कोशिश कीजिएगा आ, कम से कम चार पॉइंट्स जो है आप निकाल ही ले, ठीक है, Note Making के लिए याद रखिएगा। उसके बाद अगर चार मैन पॉइंट्स निकालते हैं, मैन सेक्शन से पॉइंट्स निकालते हैं तो उसको नंबरिंग कैसे देंगे, एक, दो, तीन और चार, ठीक है। अब एक नंबर पॉइंट के अंदर अगर और आपको कुछ वर्ड मिल जाता है तो उसके लिए दीजिएगा ए बी सी डी, ठीक है, उसको ग्रुप कीजिएगा। अब ए पॉइंट्स के अंदर भी और कुछ पॉइंट आपको मिल रहा है तो उसको सब आ, सब डिवीजन ग्रुप कैसे कीजिएगा, उसको हम रोमन नंबर से करेंगे, एक दो तीन चार, ठीक है। देखिए यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पे सेट भी कर दिया। जैसे हमको कोई पॉइंट नंबर वन मिल गया, ठीक है, point number one X Y Z मिल गया मान लीजिए कुछ भी वर्ड, ठीक है। अब उसको अंदर भी हमको एक्स वाई जेड के अंतर्गत कुछ अच्छा चीज मिल गया तो उसको हम ए कैटेगरी पे रखे हैं। अब ए के अंदर भी कोई पॉइंट मिल गया तो हम उसको रोमन नंबर पे वन और टू दिखाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह से आपको सजाना है। तो चलिए इसको एग्जाम्पल के साथ देखते हैं तो और आपका क्लियर हो जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जब आपको पता चल चुका है कि डिवीजन कैसे करना ग्रुप का, उसके बाद आता है एब्रीविएशन। याद रखिएगा कि जब भी हम आ, Note Making करते हैं तो हम लोग सिंबल्स का और एब्रीविएशन का इस्तेमाल करते हैं। सिंबल्स और किसका इस्तेमाल करते हैं, एब्रीविएशन का फ्रीली यूज करते हैं। अब जब आप एब्रीविएशन का बात कर रहे हैं तो कैसे लिखिएगा, जैसे इंपॉर्टेंट इतना बड़ा आपका शब्द है, इस इंपॉर्टेंट को इतना बड़ा शब्द पे नहीं लिखना है। Note Making करते हैं तो हम शॉर्ट में लिखते हैं। इंपॉर्टेंट का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, आईएमपी होता है। इंफॉर्मेशन का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, आईएनएफओ होता है। इसको नोट कर लीजिएगा, कल एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। एवोल्यूशन का क्या होगा, ईवीएल होगा, ठीक है। फिर आपका डेवलप, डेवलपमेंट का क्या होगा, खाली डीई भी लिख देंगे तो समझ जाएगा जो चेक करने वाला होगा कि आप डेवलपमेंट का बात कर रहे हैं। गवर्नमेंट को इतना बड़ा ना लिख के क्या लिखेंगे, जीओ भी लिखेंगे। डॉक्टर को इतना बड़ा ना लिख के क्या लिखेंगे, शॉर्ट में डीआर लिखेंगे। मास्टर को एमआर लिखेंगे, मिसेस को एमआरएस लिखिएगा, ठीक है। एजुकेशन को क्या लिखेगा, ईडीयू लिखिएगा। तो ये हो गया एब्रीविएशन। लेकिन एब्रीविएशन के साथ यहाँ पे बोला गया सिंबल्स, क्या बोला गया, सिंबल्स। तो Note Making में एब्रीविएशन और सिंबल्स का फ्रीली यूज किया जाता है, इससे रिलेटेड भी MCQ में सवाल रहता है, तो याद रखिएगा। तो सिंबल कैसे होता है, सिंबल जैसे हम लोग and, A N D and को जो है शब्द में ना लिखकर आप लोग जब किसी को मैसेज करते हैं या कुछ लिखते हैं तो ये वाला देखते होंगे सिंबल, है ना। तो हम लोग यहाँ पे सिंबल का इस्तेमाल करेंगे जिससे पकड़ में आ जाएगा कि आप लिखना क्या चाहते हैं, बताना क्या चाहते हैं, ठीक है। मैथ जब आप बनाते थे तो लिखते थे ना चुकी, इस तरह से तीन बिंदु देके, फिर इसलिए को कैसे लिखते थे, इसलिए ऐसे, तो इसको कहते हैं जो चुकी होता है उसको कहते हैं आपका देयरफॉर, यहाँ पे सॉरी जो इसलिए होता है उसको हम क्या कहते हैं, देयरफॉर। और यहाँ पे because को क्या इस तरह से हम लोग दिखाते हैं, ऊपर दो बिंदु और नीचे एक बिंदु, इसको because में दिखाते हैं, ठीक है। और that is को कैसे लिखते हैं, that is को I dot E, I dot E dot E लिखते हैं, इसको that is पे लिखते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। जैसे किसी का परसेंटेज शो करना है तो परसेंटेज अगर हम ऐसे लिख देंगे वर्ड में ना लिख के तो अगला को भी समझ में आ जाएगा कि परसेंटेज का बात कर रहे हैं। हंड्रेड है तो हंड्रेड को हम H U N D R A D hundred ना लिख के क्या लिख देंगे, ऐसे सौ लिखेंगे तो भी समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल की देना है तो क्या लिख देंगे, ई डॉट जी, देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल को लिखा गया। तो इसी तरह से आपको सैम्पल्स का यूज करना है। अगर आपको ग्रेट मैथमेटिकल सैंपल कैसे यूज करना है, ग्रेटर देन के लिए ये वाला इस्तेमाल करते हैं, इक्वल दिखाने के लिए ये वाला, एट the rate कोई भी ईमेल राइटिंग का कुछ दिखाना था एट the rate वाला ये दिखाते हैं, लेस देन के लिए ये दिखाते हैं, ठीक है। और के लिए क्या दिखाएंगे, ये वाला सैंपल दिखाएंगे। तो इस तरह से आपको सैंपल्स का भी फ्रीली यूज करना है। तो Note Making में किसका इस्तेमाल होता है, एब्रीविएशन और सैंपल्स का जो है फ्रीली यूज होता है। क्लियर हो गया ये चीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज था, इसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में काम आने वाला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या आगे अब आ चुका है। हम लोगों ने पूरा रूल को समझ लिया। सबसे पहले क्या समझा रूल में कि Note Making जब भी बनाएंगे तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमको टाइटल खोजना है। पैसेज को पढ़ के क्या करना है, टाइटल खोजना है। टाइटल के बाद हमें उस टाइटल से रिलेटेड ही क्या खोजना है, पॉइंट्स बनाना है, और उस पॉइंट्स के अंतर्गत ही आपको क्या बनाना है, सब पॉइंट्स बनाना है। यहां तक क्लियर हो गया था।
उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, इसको डिवीजन में बांटा पॉइंट्स को। पॉइंट्स अगर पहला मिलता है तो वन टू थ्री फोर पे, पॉइंट के अंदर पॉइंट मिलता है तो ए बी सी डी दिखाएंगे, और ए बी सी डी के अंदर फिर और कोई पॉइंट मिलता है तो उसको रोमन नंबर से वन टू थ्री फोर में दिखाएंगे, ठीक है। तो इस चीज का इस्तेमाल करना है। फिर चौथा नंबर हमने पढ़ा क्या, हम लोग एब्रीविएशन और किसका इस्तेमाल करेंगे, सिंबल्स का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो चलिए इन सब के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं अब क्या आप लोग का क्वेश्चन को, ठीक है, जो आपका दिया गया मॉडल पेपर में। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने रूल को अच्छे से समझ लिया। आप Note Making और समरी राइटिंग जब आप बनाइएगा तो क्वेश्चन में आपका दिया रहेगा क्या, एक पैसेज दिया रहेगा, उसको पढ़ के जो है आप लोग को Note Making करना है। और Note Making में सबसे पहले आपको क्या खोज के निकालना है, टाइटल। क्या खोजना है, टाइटल। और टाइटल को कैसे लिखना है, कैपिटल लेटर पे। तो जब आप हर एक पैसेज का जो है पैराग्राफ को पढ़िएगा तो उसमें एक कॉमन वर्ड आपको मिलेगा। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे एक वर्ड आपका खोजा था, येलो येलो से हाईलाइट किया हुआ है, प्लांट्स एंड एनिमल्स। फिर देखिए इस पे भी प्लांट्स एंड एनिमल्स, आपको लगभग लगभग सब पैराग्राफ पे देखने को मिलेगा प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है। तो प्लांट्स और एनिमल्स से रिलेटेड ही आपको क्या बनाना है, टाइटल बनाना है। तो क्या टाइटल बनाएंगे, थोड़ा सा पैसेज अगर आप लोग पढ़िएगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आप देखिए मैंने यहाँ पे कोई पूरा पैसेज को जो है समझा, रीडिंग किया या ट्रांसलेट किया, कुछ नहीं किया ना, खाली मैं ऐसा वर्ड को खोजा कि जो आपका हर बार हमको वो मिलता जा रहा है, तो उसी से रिलेटेड आपको निकाल लेना है क्या टाइटल, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो हड़बड़ाना नहीं है, अगर इंग्लिश नहीं भी आता है तो आप इस तरह से कुछ वर्ड को फाइंड करके आप उसका टाइटल बना सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए, ठीक है। लेकिन कॉपी छोड़ मतलब फील करके आइएगा तो ही आपको मार्क्स मिलेगा। आप पूरा कॉपी ही छोड़ दीजिएगा, समझिएगा ही नहीं टॉपिक को, तो ऐसे कैसे अगला मार्क्स देने वाला मार्क्स बैठाएगा। जैसे हम लोग भी मार्क्स बैठाने के लिए जाते हैं कॉपी चेकिंग में, तो हम लोग क्या बोला जाता है कि आप लोग कोशिश कीजिएगा कि विद्यार्थी पास हो जाए। अब विद्यार्थी अगर खाली पन्ना छोड़ देगा तो पास कैसे करेंगे, तो इसलिए ये आपको छह नंबर देने वाला है एग्जाम में ये टॉपिक। तो छह नंबर कोई मामूली बात नहीं है, बच्चा एक नंबर के लिए भी उसका दिक्कत हो जाता है। इसलिए इसको थोड़ा सा मैं बाबू लोग अच्छे से समझा रहा हूं, तो आप लोग अच्छे से समझ के जाइएगा, ठीक है, काम आएगा एग्जाम में। तो यहाँ पे पता चल चुका है बार बार प्लांट्स और एनिमल्स आ रहा था, तो उसी से रिलेटेड आपको टाइटल निकालना है। थोड़ा एक दो लाइन पढ़ते हैं जिससे हमको पता चल जाए कि हमको टाइटल क्या बनाना है। देखिए क्या लिखा है, there are number of reasons why we must conserve the world's plants and animals. ऐसे कई कारण हैं जिनकी वजह से हमें दुनिया के पौधों और जानवरों का क्या करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए। आगे लिखा गया क्या, कंजर्व। कंजर्व का मतलब याद रखिएगा, इसी का मतलब होता है संरक्षण, इसी का मतलब क्या होता है, संरक्षण, ठीक है। आगे देखिए लिखा भी हुआ है, plants are essential for our own survival, ठीक है, पौधे हमारे अस्तित्व के लिए आवश्यक है। आगे देखिए क्या लिखा है, only they can use the sunlight to make energy, make food, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, केवल वही भोजन बनाने के लिए सूर्य की ऊर्जा का उपयोग कर सकते हैं।
आगे देखिए लिखा है, so plants are vital fast link in the food chain of which we our self from part. ठीक है, आगे लिखा गया है इसलिए पौधे उस खास श्रृंखला की महत्वपूर्ण जो है पहली कड़ी है जिसका हम स्वयं हिस्सा बनते हैं। ठीक है, यानी प्लांट्स ही नहीं रहेगा तो हम लोग खाएंगे क्या? प्लांट्स तो खुद अपना खाना कैसे बनाती है, वो सन लाइट के थ्रू से जो है और जमीन से मिनरल्स और आपका फूड्स एंड मिनरल्स को लेके वो जो है अपने पौधे जो है होता है वो क्या करते हैं, पत्तियों पे अपना जो है खाना को बनाने का काम करती है ना, क्लोरोफिल के माध्यम से, जो उसके पत्तियों पर क्लोरोफिल होता है उसके माध्यम से। तो ये तो पत्तियों के माध्यम से वो जो है बना रहे हैं, तो लेकिन वो प्लांट्स हमको क्या दे रहे हैं, फ्रूट्स दे रहे हैं, वेजिटेबल्स दे रहे हैं, तो दे रहे हैं ना। तो एक्चुअली में जो है प्लांट्स ही हमारे लिए क्या है, सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। आगे देखिए क्या लिखा है, one of the by product of the food making process in plants is oxygen. ना केवल हमें वो खाना देते हैं बल्कि वो हमें क्या देते हैं, जीवन जीने के लिए हमें ऑक्सीजन भी प्रदान करते हैं। Without we which very few form of life can exist on the earth. और इस इस ऑक्सीजन के बिना जीवन ही आपका क्या रहेगा, संभव ही नहीं होगा बहुत सारे जीव जंतु के लिए, जिसके बिना पृथ्वी पर जीवन के बहुत कम रूप मौजूद हो सकते हैं। तो प्लांट्स ना केवल हमें क्या देते हैं, फूड्स देते हैं, बल्कि जीवन जीने के लिए जो है ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करती है। याद रखिएगा, ये लाइन लिखा हुआ था। तो यहाँ पे आगे देख सकते हैं क्या लिखा है, एनिमल्स नीड्स प्लांट्स, ठीक है, in order to survive and but plants also needs animal. यहां बहुत लाइन, महत्वपूर्ण लाइन लिखा गया, इसी से आप टाइटल निकाल सकते हैं। ठीक है, देखिए जिस तरह से जानवर जो है, जानवरों को रहित रहने के लिए पौधों की आवश्यकता होती है, लेकिन पौधों को भी जो है जानवरों की आवश्यकता होती है। ठीक है, याद रखिएगा, हर एक को किसी ना किसी की आवश्यकता होती है। इसी से हमारा संसार क्या होता है, चलता है, हमारा पारिस्थितिकी तंत्र बना हुआ है। All plants and animals bound together direct direct directly balance communities और इकोसिस्टम, और इसी के कारण हमारा पारिस्थितिकी तंत्र क्या हुआ है, बना हुआ है। याद रखिएगा, सभी जानवर और पौधे नाजुक रूप से संतुलित समुदायों पर पारिस्थितिक तंत्र में एक साथ बंधे हुए हैं। सिर्फ एक प्रजाति के हटने से पूरे पारिस्थितिक तंत्र में भारी बदलाव आ सकता है। अगर इसमें से किसी भी एक का जो है समाप्त हो जाए तो पूरा पारिस्थितिकी तंत्र जो है गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं कि आ, इंसान के वजह से या एनिमल्स के वजह से क्या होता है कि हम लोग जो है प्लांट्स को जो जरूरी चीज़ें हैं जैसे खाद आपूर्ति है वो भी प्रोवाइड कर पाते हैं, अलग-अलग जो है अनाज उगा पाते हैं। ठीक है, एक प्रोसेस के माध्यम से। अगर नहीं होगा तो ये पूरा जो हमारा पारिस्थितिकी तंत्र है वही क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोगों ने काफी कुछ समझ लिया। अब दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ बात क्या कर रहा है, पेड़ पौधों के संरक्षण का बात कर रहा है। तो क्यों ना हम ये वाला लाइन लेके इसका टाइटल बना दे। संरक्षण का मतलब तो समझ में आ गया क्या होता है, कंजर्व, ठीक है। तो हम इसको लेके आसानी से हम एक टाइटल बना सकते हैं Note Making का। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बोला गया था, on the basis of your reading above passage note, make a note on it, you may use headings, sub headings and abbreviation. आपको बोल भी दिया है कैसे क्या करना है। तो अभी हम लोगों ने पता कर लिया कि क्या बनाना है, हमको टाइटल खोजना है Note Making के लिए। तो आंसर लिख के क्या लिखेंगे Note Making का, सबसे पहले टाइटल, और टाइटल कैसे लिखना है, कैपिटल लेटर पे। कैसे लिखना है, कैपिटल लेटर पे। देखिए मैंने लिखा है यहाँ पे conservation of plants and animals, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ पे किसी को, कहाँ से उठाया मैंने, ये पैसेज को पढ़ के ही लिखा है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, टाइटल जब यूज कर लिए हम लोग तो हेडिंग खोजना है। तो चलिए हेडिंग खोजते हैं हर एक पैराग्राफ से। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने जो यहाँ पे हेडिंग पे लिखा था, सबसे पहले लिखा था क्या, reasons to conserve plants and animals, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने जो है कहा कि आप लोगों को क्या करना है, एब्रीविएशन का यूज करना है। और एब्रीविएशन में हम जब बड़ा वर्ड होता है उसको क्या करते हैं, छोटा कर देते हैं। तो कंजर्वेशन को आप देखिए, मैंने कंजर्वेशन को क्या किया, कंजर्वेशन को शॉर्ट कर दिया है, ठीक है। जब आपको किसी का शॉर्ट फॉर्म नहीं मालूम हो ना, तो आप उसमें से कुछ वॉयल को गायब कर दीजिएगा, सभी वॉयल को नहीं, कुछ वॉयल को। देखिए कंजर्वेशन में हमने खाली गायब किया किसको, यहाँ पे एक दो वॉयल्स को, जब इतना सारा वॉयल है, देखिए यहाँ पे भी वॉयल है, यहाँ पे भी वॉयल है। वॉयल क्या होता है, ए ई आई ओ और यू, ठीक है। तो ए ई आई ओ यू होता है। तो इसमें से हम कुछ वॉयल्स को ही हटाएंगे, नहीं तो पूरा आपको समझ, अगला जो है समझ ही नहीं पाएगा कि आप शॉर्ट में क्या लिखे हैं। तो यहाँ से हम हटा देते हैं किसको, यहाँ से बीच से हटाते हैं ताकि लोग जो है पहला तो देख के समझ जाए कि हम कंजर्वेशन ही लिख रहे हैं, ठीक है। ई हटा दिए, यहाँ से हटा देते हैं, वी को हटा देते हैं, ठीक है। अब यहाँ से भी क्या हटा देते हैं, आई को हटा देते हैं। तो इस तरह से आप लोग जो है हटा के क्या कुछ कुछ वर्ड्स को हटा के आप कंजर्व को लिख सकते हैं। चलिए कंजर्व कहाँ था उसको देख लीजिए, ये कंजर्व है। तो मैंने इसको शॉर्ट में करने के लिए क्या किया, सबसे पहले पहले वाला जो है वॉयल को नहीं हटाया, उसके बाद वाला को इधर भी हटा दिया और इधर भी हटा दिया, है ना। तो वॉयल को हटा दीजिएगा तो आसानी से हो जाएगा। तो यहाँ पे हटा दिए वॉयल को। अब उसके बाद देखिए conserve, reasons to conserve plant, plant में देखिए P L A N T plant होता है, तो इसमें वॉयल कौन है, ए है, तो उसको हटा देते हैं। प्लांट का क्या हटा दिए, ए को हटा दिए, तो क्या बन गया, पी एल एन टी। और याद रखिएगा जहां आप वॉयल हटाइएगा वहां क्या लगा दीजिएगा, एपोस्ट्रोफ, ऐसे ऐसे वाला, ये होता है एपोस्ट्रोफ, ठीक है। तो जहां पे भी आप वॉयल को हटाइएगा इस तरह से एक सैंपल का यूज कीजिएगा, ठीक है। एनिमल्स है, एनिमल्स पे भी मैंने हटाया, देखिए पहले से नहीं हटाया, बीच से हटाया। याद रखिएगा पहले से हटाना जो है आप लोगों के लिए गड़बड़ होगा। A N I M A L S animals होता है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला को रहने दिया, इधर भी रहने दिया, खाली बीच में एक को हटा दिए ताकि थोड़ा सा शॉर्ट लगे देखने में। तो एनिमल्स का खाली ए हटाए, जहां हटाए वहां एपोस्ट्रोफ जैसा यहाँ पे सैंपल का इस्तेमाल हम लोगों ने किया, ठीक है। तो यहाँ पे reasons to conserve plants and animals, क्या रीजन था अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ा, तो उसको देख लेते हैं पॉइंट्स वाइज कैसे बनाएंगे उसको सब हेडिंग।
सब हेडिंग बनाने के लिए क्या रीजन है, हम यहाँ पे देखिए रीजन लिखा हुआ है ना, तो रीजन क्या क्या था, तो जो जो रीजन मिल रहा है आप उसको लिखते चलिए। सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, प्लांट्स जो है हमारे लिए क्या है, एसेंशियल है। दूसरा हम क्यों बोले प्लांट्स हमारे लिए एसेंशियल है, क्योंकि वही एकमात्र है जो सूर्य की रोशनी से क्या बना सकता है, खाना, अपना खाना खुद बना सकता है। और ये जो हमारे लिए बाय प्रोडक्ट बनाता है, क्या बनाता है, ये खुद कार्बन डाइऑक्साइड लेके हमारे लिए बाय प्रोडक्ट के रूप में क्या बनाता है, ऑक्सीजन। तो देखिए हमको मिल गया यहाँ पे पॉइंट्स भी मिल गया रीजन, और रीजन का सब पॉइंट भी मिल गया। Plants are essential, sun energy को यूज करता है क्या, फूड बनाने के लिए, और बाय प्रोडक्ट के रूप में क्या मिलता है हमको, ऑक्सीजन मिलता है। तो यहाँ मिल गया। अब इस पॉइंट्स को लेके हम क्या बना देंगे, सब पॉइंट्स बना देंगे। तो यहाँ पे पहला मैंने रीजन बता दिया, ठीक है। उसके बाद सब पॉइंट में क्या, सब पॉइंट को मैंने कैसे लिखने सिखाया था, ए बी सी डी ऐसे करके सिखाया था। तो पहला हम लोगों ने खोजा था क्या, plants are essential for survival. दूसरा हमने पढ़ा क्या, plants make food, food sun energy, जो खाना है वो सन के एनर्जी के से खुद ब खुद का खाना खुद बना लेते हैं, और हमें बाय प्रोडक्ट के रूप में क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। दोस्तों जस्ट हम लोगों ने जो है पैराग्राफ वन को पढ़ के पॉइंट्स और सब पॉइंट्स खोज लिया। अब सेकंड पैराग्राफ को पढ़ के भी हमको पॉइंट्स एंड सब पॉइंट्स खोज के निकालना है, क्योंकि हमें कम से कम चार पॉइंट्स तो लिखना है तीन मार्क्स के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ को मैंने आप लोगों को अच्छे से बताया कि इसके बारे में मैंने क्या बताया कि जानवरों को जीवित रहने के लिए जैसे पौधों की आवश्यकता होती है, लेकिन पौधों को भी जानवरों की आवश्यकता होती है, ये मैंने समझा दिया था, ठीक है। सभी जानवर और पौधे नाजुक रूप से संतुलित समुदाय पारिस्थितिक तंत्र में जो होता है एक साथ बंधे हुए हैं। सिर्फ एक प्रजाति के हटने से क्या हो सकता है, पूरे पारिस्थितिक तंत्र में क्या आ सकता है, भारी बदलाव आ सकता है। होल इको, इकोसिस्टम में क्या हो सकता है, बदलाव आ सकता है। यानी आप देखिएगा इस पैराग्राफ में सबसे ज्यादा बार वर्ड यूज हो रहा है इकोसिस्टम का। तो हम यहाँ पे मेन चीज लेके चलते हैं क्या, इकोसिस्टम। इकोसिस्टम को जो है ग्रीन वाला जो हाईलाइट किया है वो हो गया आपका मेन पॉइंट, और बाकी जो आसमानी कलर में देख रहे हैं स्काई कलर में, यह आपका सब पॉइंट्स, ठीक है। तो इकोसिस्टम में हमने अभी समझ लिया यहाँ पे क्या इकोसिस्टम में क्या होता है, प्लांट्स और एनिमल्स दोनों एक साथ रहते हैं, दोनों ही जो आपस में बैलेंस बनाए रखते हैं। तो ये हम लोग यहाँ पे दो पॉइंट्स बना के लिख सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने वो समझ लिया पॉइंट्स को। अब हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, इकोसिस्टम। इकोसिस्टम से हम लोगों ने दो पॉइंट्स खोज के निकाल लिया था, क्या, animals need plants and plants also needs animals, ठीक है। तो यहाँ पे आप किसी जो है एब्रीविएशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे एनिमल को पूरा ना लिख के अगर आप चाहे तो A N I M A L S जो होता है उसमें ए को आप गायब कर सकते हैं, ठीक है। तो एनिमल्स को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। आप लोग मत बोलिएगा कि सर आपने स्पेलिंग गलत लिखा है, यहाँ पे इसको एब्रीविएशन का जस्ट इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखे है पॉइंट बी पे, ये दोनों का एक साथ होना जरूरी क्यों है या दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी क्यों है, ताकि हमारा इकोसिस्टम क्या रहे, बैलेंस रहे। ये हमने पढ़ा था ना सेकंड पॉइंट, तो दो पॉइंट्स हमने खोज लिया। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने फर्स्ट पैराग्राफ से पॉइंट्स और सब पॉइंट्स निकाल लिया, ठीक है। यहाँ पे आगे देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ से भी हम लोगों ने मेन पॉइंट्स और सब पॉइंट्स निकाल लिया, ठीक है। अब यहाँ पे थर्ड जो पैराग्राफ है यहाँ पे देख सकते हैं, इससे भी हमको क्या करना है, पॉइंट्स और सब पॉइंट्स खोज के निकालना है, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी जो है आप लोगों के लिए यहाँ पे खोज के रखा हुआ, जो हाईलाइट किया हुआ ग्रीन कलर वो क्या है, मेन पॉइंट्स है, और यहाँ पे जो आसमानी कलर स्काई कलर में दिख रहा है वो सब पॉइंट्स है। तो इसका कहने का मतलब क्या था इस लाइन पे जो है, यहाँ पे मैं आप लोगों को एक बार समझा देता हूँ हिंदी में ताकि आप लोगों को दिक्कत ना रहे, ठीक है। Our own survival may be threatened if we cause too much disruption to the natural process that occur in this planet, ठीक है। इसका मतलब क्या है, यदि हम इस ग्रह में होने वाली प्राकृतिक क्रिया में बहुत अधिक व्यवधान प्रदान करें तो हमारा अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। आगे लिखा गया the the destruction of the world's rain forest causing some concern in the respect. आगे लिखा गया in some areas removal of the rain forest has already reduce the local rainfall. इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है दोस्तों, विश्व के वर्षा वनों का विनाश इस संबंध में कुछ चिंता पैदा कर रही है। कुछ क्षेत्रों में वर्षा वनों के हटने से स्थानीय वर्षा पहले से क्या हो गया, कम हो गया, लोकल रेन क्या हो गया, कम हो गया। अगर हमने वर्षा वनों को कम कर दिया, जंगलों को कम कर दिया, तो जंगल का कम होने का मतलब है बारिश का कम होना। अब बारिश क्या होगा, उस एरिया के लोगों को बारिश अगर नहीं मिलेगा तो रेन एरिया क्या हो जाएगा, लोकल रेन फॉल क्या होगा, कम हो जाएगा। और लोकल रेनफॉल अगर कम होगा तो आगे चल के वो एरिया क्या बन जाएगा, बंजर बन जाएगा, डेजर्ट बन जाएगा, एरियाज will become desert, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने बहुत ही अच्छा पॉइंट खोज के रखा हुआ था। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब मैंने आप लोगों को अभी जस्ट बताया। क्या बताया कि प्राकृतिक प्रक्रिया में अगर हम व्यवधान प्रदान करते हैं यानी डिस्ट्रीब्यूशन पैदा करते हैं, जिसके वजह से क्या होगा कि ये क्या होगा, हमारा अस्तित्व क्या पड़ सकता है, खतरे में पड़ सकता है। और लोग अपने फायदा के लिए क्या कर रहे हैं, जंगलों को क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं, हटा रहे हैं। जैसे लंबी लंबी रोड बन रही है, लंबी रेलगाड़ियों की लाइनें बन रही है, लोग अपना जमीन को काट के बड़े बड़े फ्लैट्स बना रहे हैं, अपना चकाचौंध वाली जिंदगी लोगों को दिखाने के लिए, अपने लिए नहीं, लोगों को दिखाने के लिए, देखो मैं कितना अमीर हूँ, कितना आ, मतलब आ, उनको जरूरत भी नहीं उतना ज़्यादा जमीन का, फिर भी वो लोग अपने शौक को पूरा करने के लिए, दूसरों को नीचा दिखाने के लिए क्या कर रहे हैं, अत्यधिक जो है संसाधनों का दोहन कर रहे हैं, अपने आने वाले पीढ़ी के बारे में सोच भी नहीं रहे, जो कि काफी चिंताजनक है। और ऐसा अगर होते रहा, अगर रेन फॉरेस्ट कम होते रहा तो आगे चल के जो है आप लोगों ने देखा है कि बारिश कितना कम हो गया। और बारिश इस तरह से कम होती रही तो आगे बहुत ही वो नज़दीक दिन है जब वो हमारा सारा एरिया क्या बन जाएगा, भूमि पूरा बंजर बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने पॉइंट्स भी निकाल लिया, सब पॉइंट्स भी निकाल लिया और सब पॉइंट के अंदर देखिए रेन फॉरेस्ट के अंदर भी मैंने दो पॉइंट और निकाला है। लोकल रेनफॉल, लोकल रेनफॉल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, रिड्यूस होने के कारण वो एरिया क्या बन जाएगा, डेजर्ट बन जाएगा। तो पॉइंट्स भी मिला, सब पॉइंट्स भी मिला, सब पॉइंट के अंदर भी पॉइंट मिला। तो इसको कैसे लिखेंगे चलिए देख लेते हैं। देखिए लिख दिए यहाँ पे मेन पॉइंट को distribution to the natural process, ठीक है। अब आगे क्या लिखना था, पहले पॉइंट मैंने बताया सर्वाइवल थ्रेटेंड, ठीक है, अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। और क्या होगा, लोग क्या कर रहे हैं, remove of the rain forest, लोग अपने फायदा के लिए क्या कर रहे हैं, वर्षा वनों को हटा रहे हैं, जिसके कारण क्या हो गया, रिड्यूस हो चुका, कमी हो चुका किसमें, रेनफॉल में, बारिश में कमी हुई है। अगर बारिश में कम हुई है तो आगे चल के वो एरिया क्या बन जाएगा, बंजर बन जाएगा, एरियाज will be desert, ठीक है। अब हम लोगों ने तीसरा पैराग्राफ को पढ़ के भी पॉइंट्स, सब पॉइंट्स और उसके अंदर का भी सब पॉइंट्स खोज लिया। आगे दोस्तों देख सकते हैं हमें कम से कम चार पॉइंट खोज के निकालना है, तो लास्ट पैराग्राफ से भी हमारा पॉइंट्स और सब पॉइंट्स निकल जाएगा। यहाँ पे मैंने देखिए लिखा हुआ है, जो पॉइंट था मैन उसको मैंने क्या किया है, यहाँ पे ग्रीन लाइन से आपका हाईलाइट कर दिया है, और बाकी जो यहाँ पे आसमानी कलर में जो देख रहे हैं स्काई कलर पे वो सब पॉइंट्स हो गया, और यहाँ पे कुछ सब पॉइंट के अंदर भी आपको कुछ जो है पॉइंट्स मिल गया है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, इस पैराग्राफ का कहने का मतलब है another important reason for the preserving wild life is that the potentially natural resources we use many plants and animals to supply us with food, materials and chemicals, ठीक है। इसका मतलब है क्या कि वन्य जीवों का, वन्य जीव संरक्षण एक अन्य महत्वपूर्ण कारण यह है कि यह संभावित क्षेत्रों संभावित रूप से अक्षय प्राकृतिक संसाधन जैसे भोजन सामग्री और रसायनों की आपूर्ति के लिए सभी जानवर क्या करते हैं, उसका उपयोग करते हैं। पेड़ पौधे जानवरों का क्या करते हैं हम लोग उपयोग करते हैं, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी है हमारे लिए भी, क्यों? क्योंकि इसके वजह से हमें बहुत कुछ मिलता है, आ, जैसे आपका यूजफुल रॉ मटेरियल्स मिलता है, ठीक है। और ये सब अगर खत्म हो जाए, एक्सप्लॉइट करें, इस सब का हम क्षति करें, विनाश करें, तो ये सब चीज़ हमें दोबारा मिल नहीं सकता है, ठीक है। तो ये कुछ हमको पॉइंट्स मिला है, इसको भी हम लोग पॉइंट बना के यहाँ पे लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिख भी दिए हैं क्यों जरूरी है प्रिजर्व करना वाइल्ड लाइफ को, तो यहाँ देखिए यहाँ पे लिख भी दिया गया वन्य जीवों के संरक्षण के कारण, ठीक है। इंपॉर्टेंट को मैंने देखिए यहाँ पे पूरा इंपॉर्टेंट नहीं लिख के क्या लिखा, I am P और लिख के डॉट दिया है, यानी एब्रीविएशन का इस्तेमाल किया है। आपको हर एक पॉइंट पे एब्रीविएशन का इस्तेमाल करने का कोशिश करना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो important reason for the preserving wild life ये मैंने खोज लिया था, उसके अंदर भी दो लाइन खोजा था यहाँ पे, ठीक है। पहला खोजा हुआ था, दूसरा भी खोजा हुआ था। पहला लाइन क्या बताता है, क्योंकि अटूट प्राकृतिक संसाधन हमारे पास उपस्थित है। दूसरा मैंने क्या बताया, यदि बहुत अधिक क्या करेंगे, शोषण किया जाएगा, बहुत अधिक एक्सप्लॉइट किया जाएगा। देखिए एक्सप्लॉइट को मैंने शॉर्ट किया हुआ है, ठीक है, यहाँ एपोस्ट्रोफ लगा यानी उसको पूरा नहीं लिखा है, ठीक है। तो आप लोग भी इस तरह से एब्रीविएशन का इस्तेमाल कीजिएगा। अगर आ, क्या यदि बहुत अधिक हम क्या करेंगे, शोषण करेंगे, बहुत अधिक क्या करेंगे, शोषण किया जाएगा तो ये दोबारा हमको जो है मिलना मुश्किल रहेगा, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारा जो भी यूजफुल मटेरियल है वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने जो है Note Making में चार पॉइंट्स खोज के निकाल लिया, ठीक है। कितना भी क्रिटिकल दे दे आपको चार पॉइंट्स निकालना है, याद रखना है, टाइटल, मेन पॉइंट, ठीक है, सब पॉइंट्स, और सब पॉइंट्स को कैसे लिखेंगे, ए बी सी डी में। देखिए मेन पॉइंट्स को मैंने वन टू थ्री फोर लिखा, सब पॉइंट्स को A B C A B C में लिखा, और सब पॉइंट के अंदर अगर कोई पॉइंट रहेगा उसको रोमन नंबर पे लिखा है ना, इस चीज को याद रखिएगा। तो ये आपका Note Making खत्म होता है। लेकिन Note Making में बहुत सारे चीज मैंने बताया था, सिंबल्स का और एब्रीविएशन का इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो जैसे इंपॉर्टेंट को मैंने पूरा नहीं लिखा, एब्रीविएशन का इस्तेमाल किया, हर एक में आप लोगों ने देखा एब्रीविएशन का इस्तेमाल किया कहीं ना कहीं वर्ड पे जहां जरूरत पड़ा है, तो आप लोग भी एब्रीविएशन का इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका Note Making खत्म होता है, आपका यहाँ पे थ्री मार्क्स कंफर्म हो जाता है। अब चलिए समरी राइटिंग के बारे में बता देता हूँ। समरी राइटिंग इतना बड़ा जो आपने पैसेज देखा, ये जो इतना बड़ा आपने पैसेज देखा, ठीक है, लगभग दो सौ से दो सौ से ज़्यादा वर्ड्स का होगा। तो ये पैसेज में जो जो मैंने हाईलाइट किया ना पॉइंट्स, उसी को लेके ही मैंने क्या बना दिया, शॉर्ट में समरी बना दिया। और आपको ये समरी कितना वर्ड में बनाना है, लिखा हुआ क्वेश्चन में देखिए आगे क्वेश्चन आपका लिखा है चालीस नंबर क्वेश्चन पे कि इसको अस्सी वर्ड्स पे ही बनाना है। कितना में बनाना है, अस्सी वर्ड्स पे, ठीक है। तो जस्ट आपको जो है जो जो इंपॉर्टेंट लाइन लगा उसको लेके बना दीजिएगा। जैसे यहाँ पे मैंने जो लिखा है, जो जो मुझे इंपॉर्टेंट लाइन लगा कि conservation of plants and animals essential है फॉर the world ecosystem, विश्व के पारिस्थितिक तंत्र के लिए पौधे और जानवरों का संरक्षण आवश्यक है। क्यों क्यों भैया, प्लांट्स जो है हमें क्या देता है, फूड और ऑक्सीजन देता है। किसका वो इस्तेमाल करके देता है, सन का एनर्जी का इस्तेमाल करके। These are vital for our survival, ठीक है, यह हमारे अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है। पौधे, आगे क्या लिखा हुआ है, plants and animals directly balance whole ecosystem, ठीक है, पौधे या जानवर जो है पूरे पारिस्थितिक तंत्र को नाजुक ढंग से संतुलित करते हैं। आगे लिखा हुआ देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, Uh, they are vital for the survival. Plants and animals directly balance the ecosystem. The removal of rain forest reduce the rainfall. मैंने ये लाइन आप लोगों को बताया था। देखिए हम पॉइंट्स और सब पॉइंट्स से उठा के लिख रहे हैं, है ना, कि जितना ज्यादा रेन फॉरेस्ट कम होगा उतना ज्यादा क्या होगा, बारिश भी कम होगा। It may convert, ठीक है, it may convert crop growing areas into desert. और ये क्या कर सकता है, जो हमें फसल उगाने वाले क्षेत्रों को ये क्या बना सकता है, अगर हम वर्षा वनों को हटा देंगे तो फसल उगाने वाले क्षेत्रों को ये बना सकता है, डेजर्ट बना सकता है, मरुभूमि बना सकता है। आगे देखिए क्या लिखा है, Another important reason to preserve the wildlife and the natural resources it is that we exploit this too much, ठीक है। आगे क्या लिखे हैं, इसको शॉर्ट में जो मैंने आपको समझा है वही लिखा हुआ है, क्या कि वन्य जीवों को, वन्य जीव और प्राकृतिक संसाधन को संरक्षित करने का एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि यदि हम इनका बहुत अधिक दोहन करते हैं तो इनकी भरपाई, ठीक है, इनकी भरपाई करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं, ठीक है, इनकी भरपाई करने के लिए हम क्या सक्षम नहीं हो सकते, इसका मतलब क्या था, हम सक्षम नहीं हो पाएंगे, ठीक है। और आगे दोस्तों देख सकते हैं लास्ट लाइन पे क्या लिखा है, we would lose useful materials like food materials and chemical forever. और हम जो है भोजन सामग्री और रसायन जैसी उपयोगी सामग्री को हमेशा के लिए खो देंगे अगर हम इसका संरक्षण नहीं करें तो। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे इंस्टाग्राम का आईडी दिया हुआ है, अगर आप लोग को इंपॉर्टेंट पीडीएफ से नोट चाहिए होगा तो आप वहाँ पे फॉलो करके हमसे ले सकते हैं और टेलीग्राम में भी आप जुड़ के इंपॉर्टेंट पीडीएफ से नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा, काफ़ी मेहनत लगा इस वीडियो को बनाने के लिए, तो प्लीज़ अगर आप लोग को डिटेल से समझ में आया होगा तो प्लीज़ लाइक एक कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर हमको समझ में आया। और कम से कम जो है आप लोग का भी फर्ज बनता है कि हर एक ग्रुप और जो है व्हाट्सएप ग्रुप हो, आपका एजुकेशन ग्रुप हो, वहाँ पे इस वीडियो को फॉरवर्ड करें ताकि हर कोई जो है अच्छा एग्जाम में स्कोर करके अंक प्राप्त कर सके, ठीक है। तो आप लोगों को इस चैनल के थ्रू से हर एक चीज़ को प्रोवाइड किया गया है, हेल्प किया गया है। आप लोग अगर चाहते हैं कि आगे मैं सीयूटी का तैयारी कराऊँ, ठीक है, तो इस चैनल के नीचे कमेंट कीजिएगा कौन कौन से बच्चे सीयूटी का तैयारी करना चाहते हैं। और गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने के लिए और एक चैनल बना हुआ है Abhishek Chakraborty ब्लॉग, वहां पे फॉलो कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके बाद जितना भी आप लोग का गवर्नमेंट एग्जाम होने वाला है, चाहे झारखंड पुलिस का हो, उत्पाद सिपाही का हो, रेलवे का हो, ग्रुप डी का हो, किसी भी एग्जाम का तैयारी होगा या नोटिस होगा, वो आपको उस चैनल में अब मिलने वाला है, ठीक है। तो आप लोग उस चैनल को भी जरूर फॉलो कर लीजिएगा। आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।